हलो दोस्तों मैंने लुनायक्ट आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब वीडियो चैनल इजी इन्फो जोन में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ सेम्संग का और एक बहतरीlockglass यूट्फन प्रोडपोंक्ट और इसको इसलिए बहतर माना जा रहा है क्योंकि इसका जो sound quality है जो के य ridiculously है और इसका charging केपासिटियो बहुत ही बहतर है तो चलिए शुरू करते हैं ये हो गया इसका जो charging case तो charging case के नीचे के तरफ देखिए एक टो charging point दिया हुआ है जिसके तरो यह charging case को USB cable के जरिये charge कर सकते हैं तो चलिए इसका अंदर का जो नजारा है देख लेते हैं इसका अंदर में खोलने के बाद देखिए इसके अंदर जो है दो ठो यरवर्ट से साथ में बीच में देखिए एक टो black color का point दिया हुआ है जो कि इसका charging status light है और नीचे में देखिए LR का combination दिया हुआ है और इसका battery के अगर बात करें तो इसमें जो है यरवर्ट के लिए 85 mAh का battery दिया हुआ है और charging case के लिए 270 mAh का battery दिया हुआ है और इसको फूल चार्ज कर लेने के बाद इसमें यरवर्ट में 11 hours का और charging case में 11 hours का charging capacity रहता है इसको जब चार्ज करेंगे तो यह जो है 3 मिनिट के अंदर एक घंटे तक का यूज करने का capacity दे देता है इसके design के अगर बात करें तो इसमें जो है तीन टो माइक दिया हुआ है दो बाहर के तरफ और एक जो है अंदर के तरफ जो कि इसका अंदर और बाहर का जो sound है उसको control करता है साथ में इसमें एक sensor दिया हुआ है और दो डो charging point दिया हुआ है इसके sound के अगर बात करें तो इसमें जो है EKG का audio update डाला हुआ है जो कि इसके sound quality को बहुत ही बहतर बनाता है और इसके connectivity के लिए इसमें Bluetooth 5 दिया हुआ है इसके compatibility के लिए इसमें Android 5.0 दिया हुआ है और ये जो है फुरा full charge हो जाने के बाद इसमें आप non-stop 11 hours का magic सुन सकते हैं इसके color के अगर बात करें तो ये 3 color में आता है black, blue और white और इसके अगर price की बात की जाए तो ये जो है 11,999 रुपे में आता है तो दोस्तों ये था Samsung Galaxy Buds Plus का सारा features अब जो है ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा वो comment के जरी बताईए साथ में मेरा जो channel है Easy Info Zone इसको like, share और subscribe कर दीजिए Thank you